आज आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ HALDIA DOCK COMPLEX में आई हुई वैकेंसी के बारे में। Assistant Manager finance accounts की वैकेंसी है जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है और कोलकाता में आपका यहाँ पे प्लेसमेंट पोस्टिंग रखा गया है। Assistant Manager finance accounts का वैकेंसी है जो कि आपका नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे टोटल जो बताया गया है टू है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सारी डिटेल्स क्या है ये देख लेते हैं। सबसे पहले ए पॉइंट में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है। एज आपका फोर्टी फाइव ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वालिफिकेशन जो मांगा है member of either chartered accountant और कॉस्ट अकाउंटेंट, तो CA और CMA विथ मेंबरशिप है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल नॉलेज में सैप का नॉलेज मांगा गया है। यहाँ पे सिलेक्शन मेथोडोलॉजी बताया गया, selection will be based on written test, interview etcetera. तो रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के थ्रू आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। रेमुनरेशन जो बताया गया, the candidate will be paid consolidated remuneration of fifty seven thousand का आपको यहाँ पे मंथली रेमुनरेशन मिलने वाला, सब्जेक्ट टू टीडीएस और एनुअल परफॉर्मेंस के बेस पे आपका यहाँ पे इंक्रीमेंट होने वाला है। जनरल टर्म्स कंडीशन में जो बातें बताई गई हैं, जैसे कि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए एक एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है इसी नोटिफिकेशन में, जिसे आपको फिलअप करके इन्वेलप में सबसे टॉप में लिखना application for contractual engagement to assistant manager accounts HDC। उसके बाद ये एड्रेस जो बताया गया है यहाँ पे आपको भेज देना है बिफोर इलेवेंथ मार्च 2024 तो भेजना है, जिसमें कि आपका 11 मार्च 2024 से पहले पहले ये पहुँच जाना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे नॉर्मल टर्म्स कंडीशन दिया हुआ है, क्या लीव्स आपको मिलने वाले, मेडिकल फैसिलिटी क्या होगा, कैसे वर्क करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताया गया है, जिसे आप पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। उसके बाद ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है जिसको आपको फिलअप करना है और रिलेवेंट डॉक्यूमेंट जो है लाइक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, क्वालिफिकेशन और भी कोई कॉस्ट कैटेगरी है तो उसको आपको इसके साथ अटैच करके सेंड कर देना है और बिफोर इलेवन मार्च 2021। सो अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करते हैं, इस इंटरेस्टेड हैं भरने के लिए, तो ज़रूर जाइए और एप्लीकेशन को भरिए। लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एप्लीकेशन का, ये नोटिफिकेशन के साथ वहाँ से जाके आप।